लोकसभा चुनाव के बीच महाराष्ट्र की मुख्य फसल प्याज के दाम जमीन पर आ गए हैं। अधिकांश बड़े प्याज उत्पादक जिलों की मंडियों में किसानों को एक, दो, तीन और पाँच रुपए किलो का ही रेट मिल रहा है, जिससे उनमें सरकार के खिलाफ गुस्सा है। इस सीजन में किसानों को इतना कम दाम मिलने का कारण निर्यात बंदी को बताया जा रहा है। किसानों का कहना है कि सरकार ने अगर निर्यात बंदी को नहीं हटाया तो चुनाव में बड़ा नुकसान हो सकता है। केंद्र सरकार ने महंगाई को कम करने के लिए 7 दिसंबर 2023 से प्याज के निर्यात पर रोक लगाई हुई है। पहले जो आदेश आया था उसके अनुसार निर्यात बंदी 31 मार्च 2024 तक लागू थी, लेकिन सरकार ने उससे पहले ही इसे अनिश्चित काल के लिए बढ़ा दिया। किसानों का कहना है कि इसकी वजह से रबी सीजन के प्याज का भी मार्केट खराब हो गया। रबी सीजन के प्याज फरवरी के अंत और मार्च के पहले सप्ताह से आना शुरू हो जाता है। उसी समय निर्यात बंदी को और आगे बढ़ा दिया गया। इससे पहले सरकार ने अगस्त 2023 में प्याज के दाम पर नियंत्रण पाने के लिए इसके निर्यात पर 40 प्रतिशत निर्यात शुल्क लगा दिया था। तब सरकार के इस फैसले के खिलाफ किसानों और व्यापारियों दोनों ने मिलकर हड़ताल की थी, लेकिन सरकार ने आगे चलकर उससे भी कठोर फैसला लेते हुए निर्यात बंदी कर दी। महाराष्ट्र एग्रीकल्चरल मार्केटिंग बोर्ड के अनुसार कई प्रमुख मंडियों में इस समय किसानों को न्यूनतम दाम सिर्फ एक और दो रुपए किलो ही प्राप्त हो रहा है, जबकि आवक भी बहुत ज्यादा नहीं है। प्याज उत्पादक जिले सोलापुर की मंडी में 29 अप्रैल को सिर्फ एक सौ रुपये क्विंटल न्यूनतम दाम रहा। यही रेट राहुरी और सटाना में भी रहा। धुले, अहमदनगर, मंगलवेढ़ा और संगमनेर में किसानों को मात्र दो रुपये किलो न्यूनतम दाम मिला। महाराष्ट्र कांदा उत्पादक संगठन के पदाधिकारियों के अनुसार राज्य में प्याज की उत्पादन लागत 18 रुपए किलो तक पहुंच गई है, इसलिए इतने कम रेट में कब तक खेती करेंगे किसान? इस बार प्याज की खेती को और कम कर देंगे। Bureau report, market times TV.